फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे फेमस अमेरिकन एसेइस्ट और पोइट Ralph Waldo Emerson की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Brahma. ये पोएम 1856 में लिखी गई थी और तब इसका टाइटल रखा गया था सॉन्ग ऑफ द सोल, लेकिन बाद में जब इसे पब्लिश किया गया 1857 में अटलांटिक में, तब इसका नाम बदल कर रख दिया गया Brahma. ये जो पोएम है 16 लाइंस की है और 4 क्वाट्रेन्स यानी 4 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। हर क्वाट्रेन की राइमिंग स्कीम है ए बी ए बी। अब फ्रेंड्स, इस पोएम को पढ़ने से पहले हमें कुछ चीज़ें जाननी होंगी। फ्रेंड्स, हिंदू माइथोलॉजी के अनुसार तीन मेजर गॉड्स होते हैं जिनका नाम है Brahma, विष्णु और शिव। और यहाँ इस पोएम के जो नैरेटर हैं वो यहाँ पर इन्हीं लॉर्ड Brahma को माना गया है। इस पूरे पोएम में ये कहा, कहा नहीं गया है कि मैं Brahma हूँ, लेकिन पोएट के अकॉर्डिंग ये जो पोएम के नैरेटर हैं ये खुद लॉर्ड Brahma हैं। और यहाँ पर बताया जाता है कि किस तरह हम मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में घिरे हुए हैं और छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में सोचते रहते हैं, जबकि हमें जो रियल ट्रुथ है, जो सच्चाई है, उसके बारे में सोचना चाहिए। और वो हमें तभी ही पता चलेगा जब हम Brahma के बारे में सोचेंगे। सारी चीज़ों से ध्यान हटाकर हम Brahma को एक्सेप्ट करेंगे, ये मानेंगे कि वो कितने ज़्यादा पावरफुल हैं और कैसे ये जो वर्ल्ड है वो उनके लिए इतना इम्पोर्टेंस नहीं रखता है। ये सारी बातें हम और बेहतर समझेंगे जब हम पोएम पढ़ेंगे। तो पोएम का थीम भी कुछ यही है, डिवाइन स्पिरिट और साथ ही मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड। अब अगर मैं बात करूँ पोएट की, तो आर डब्ल्यू इमरसन या Ralph Waldo Emerson जो थे वो एक American essayist, lecturer, philosopher, poet थे। उनका जन्म हुआ था ट्वेंटी फिफ्थ मई 1803 में और उनकी डेथ हुई थी 27 अप्रैल 1882 में। उनकी वर्क्स में जो मेन आइडियाज़ थे उनमें individualism, nature, divinity, cultural criticism ये सभी शामिल हुआ करते थे। और उनकी फेमस वर्क्स में the American scholar, nature, self reliance ये सभी शामिल हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझते हैं। If the red slayer think he slays और if the slain think he is slain. Red slayer यहाँ पर जो गॉड ऑफ डेथ है उनके लिए यूज़ किया गया है कि अगर उस गॉड ऑफ डेथ को लगता है कि वो दूसरों की जान लेता है, या जो स्लेन है, जो मर चुका है, उसे अगर ऐसा लगता है कि उसकी मौत हो गई है। They know not well the subtle ways I keep and pass and turn again. तो वो जो हैं वो अच्छे तरीके से नहीं जानते हैं, क्या नहीं जानते हैं, मेरे तरीकों को, कि कैसे मैं कुछ अपने पास रखता हूँ, आगे बढ़ाता हूँ, बदलता हूँ और इस तरह से मैं ये जो लाइफ है इसे चेंज करता हूँ।
जो Brahma है उन्हें क्रिएटर ऑफ लाइफ भी कहा जाता है। तो यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि ये जो लाइफ की एंड है, लाइफ की शुरुआत है, ये भले ही दूसरों को लगता होगा कि किसी और के हाथ में है, लेकिन ये सब कुछ कौन कंट्रोल करता हूँ? तो मैं कंट्रोल करता हूँ। मेरे पास ऐसे तरीके हैं कि मैं लाइफ को रोक लेता हूँ, आगे बढ़ाता हूँ और चेंजेस लाता रहता हूँ। फार और forgot to me is near. कोई चीज़ अगर बहुत दूर है या भूली जा चुकी है तो वो मेरे लिए ऐसा है मानो पास ही है। मेरे लिए इन दोनों चीज़ों में कोई अंतर नहीं है, दूर की चीज़ हो पास हो, वो सब मेरे लिए एक जैसी है। Shadow and sunlight are the same, यानी जो अंधेरा हुआ और जो रोशनी हुई वो भी मेरे लिए बिल्कुल एक जैसी है। यानी प्रॉब्लम से या हैप्पीनेस से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। The vanished gods to me appear and one to me are shame and fame, यानी वो भगवान जो अब गायब हो चुके हैं, दूसरों को दिखते नहीं हैं, उन्हें मैं देख सकता हूँ। तो कहीं ना कहीं हमें पता चल रहा है कि जो नैरेटर है वो ह्यूमन से डिफरेंट है, वो एक ह्यूमन नहीं है। क्यों? क्योंकि वो गॉड को देखने की बात कर रहा है। तो वो गॉड जिन्हें माना गया है कि अब वो नहीं दिखते, वो ख़त्म हो चुके हैं, मैं उन्हें देखता हूँ एक दूसरे ही यूनिवर्स, एक दूसरे प्लेन में। और साथ ही ये जो शेम है और फेम है, यानी किसी की इज्जत, किसी का इज्जत ना होना, ये सारी चीज़ें मेरे लिए एक है। यानी ना ही मैं इज्जत के पीछे भागता हूँ और ना ही अगर कुछ बुरा होता है तो मैं शर्मिंदा होता हूँ। इन छोटी चीज़ों से मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये जो मटेरियल वर्ल्ड है, कहीं ना कहीं मुझे इससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है। They reckon ill who leave me out. अब वो लोग जो प्रे करते हैं लेकिन अपने प्रेयर में मुझे याद नहीं करते, वो मुझे भूल जाते हैं, वो क्या करते हैं? वो गलत करते हैं। उन्हें पता नहीं है मेरी पावर का। क्यों? When me they fly I am the wings. क्योंकि जब भी वो आगे बढ़ते हैं तो उनके आगे बढ़ने का ज़रिया मैं रहता हूँ, मैं डिसाइड करता हूँ कि वो आगे बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे। इतनी ज़्यादा पावर मुझ में है। I am the doubter and the doubt. मैं हर एक चीज़ में हूँ, यानी मैं ही वो हूँ जिसके बारे में लोगों को डाउट होता है और मैं ही वो हूँ जो डाउट करता है। तो कहीं ना कहीं मैं सवाल भी हूँ, मैं जवाब भी हूँ, मैं ऑमनी प्रेजेंट हूँ और मोस्ट पावरफुल भी हूँ। I am the hymn the Brahmin sings. और साथ ही जो ब्राह्मण होते हैं, जो संत होते हैं, जो भजन गाते हैं, वो किसके बारे में गाते हैं? मेरे बारे में गाते हैं। तुम्हें शायद मालूम नहीं होगा, लेकिन सारे इस धरती में जो सबसे पावरफुल है वो कौन हूँ? मैं हूँ। The strong gods pine for my abode. Abode का मतलब होता है घर। तो मेरा जो घर है वहाँ आने के लिए जो बहुत ही ताकतवर भगवान हैं वो भी वहाँ आना चाहते हैं। तो तुम उन भगवानों के पास जाना चाहते हो, लेकिन वो भगवान तो मेरे घर आना चाहते हैं।
And pine in vain the sacred seven. Friends, sacred seven के बारे में आपको पता होगा, हिंदू माइथोलॉजी में seven different places in India हैं जिन्हें सेक्रेड सेवन करके कहा जाता है। तो यहाँ जाने के लिए लोग जो हैं वो बहुत मिन्नतें करते हैं कि वो वहाँ जाना चाहते हैं, मगर उन्हें आना कहाँ चाहिए तो मेरे घर में। वहाँ जाकर उन्हें असली खुशी मिलेगी, असली हैप्पीनेस मिलेगी। But thou meek lover of the God, लेकिन तुम जो कौन हो, अच्छाई, अच्छाई के एक लवर हो, मतलब तुम बुरे नहीं हो, तुम ज़्यादा गुस्सा नहीं करते, तुम क्या करते हो, अच्छाई को पसंद करते हो। Find me and turn thy back on heaven, तुम आओ मुझे ढूंढो और अपना जो सिर है वो हेवन की तरफ से मोड़ लो, यानी स्वर्ग जाने की, हेवन जाने की जो उम्मीद है, जो चाहत है, उसे छोड़ दो, बल्कि मेरे पास आओ, क्योंकि हेवन से बेहतर मेरा घर है और उन सभी गॉड से ज़्यादा पावरफुल कौन है, मैं हूँ। मैं ही इस पूरे वर्ल्ड को कंट्रोल किए हुए हूँ, छोटी-छोटी चीज़ों को मैं संभालता हूँ, लाइफ को मैं संभालता हूँ। तो हेवन जाकर तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, तुम्हें कहाँ आना है, तुम्हें मेरे पास आना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आकर ये जो पोएम है ये ख़त्म होती है। ये पोएम एक तरह का एक फिलोसफिकल एक्सप्लेनेशन है कि एक यूनिवर्सल स्पिरिट है जिसे हम कुछ भी नाम दे सकते हैं, ज़्यादातर लोग इसे ब्रह्म करके जानते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। ये जो स्पिरिट है ये एक तरह से कह सकते हैं ओमनी प्रेजेंट है, हर जगह पाई जाती है और मोस्ट पावरफुल स्पिरिट है ये। तो कहीं ना कहीं ह्यूमन जो हैं उन्हें अपनी इन छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में सोचना बंद कर देना चाहिए, बल्कि इस इटर्नल, एवरलास्टिंग और नेवर एंडिंग ये जो स्पिरिट है इसके बारे में सोचना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी Ralph Waldo Emerson की पोएम ब्रह्म। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।